हेलो एवरीवन, तो आज हम स्टार्ट करेंगे ICSE class 10 biology का चैप्टर थर्ड genetics पढ़ेंगे हम, ठीक है। क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट होगा, इस वीडियो को खोला है कॉन्फिडेंस से बोल रही हूँ, क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट होगा मतलब होगा, ओके, ठीक है। तो देखो अब हम स्टार्ट करेंगे एंड कोई भी नहीं, जैसे किसी को इस चैप्टर से नफरत तो नहीं है ना, है तो भूल जाओ, नहीं होगी अब से, ठीक है। भूल जाओगे आप इस चैप्टर से नफरत ना होगी नहीं आपको नफरत, ठीक है। तो सबसे पहले बताओ ये क्या है, what is this, what is this, क्या है, क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये है क्या, क्या है बताओ। जिसने पढ़ा है, जिसने पढ़ा है उसे पता है, जिसने नहीं पढ़ा क्या कर रहे हो, वीडियो देखो, लेक्चर पुराना लेक्चर देखो, अपलोडेड है चैनल पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, अगर आपको देखना है देख लो। टेलीग्राम ज्वाइन करो, नोट्स चाहिए तो HANDWRITTEN टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, बहुत फ़ायदा होगा, बहुत चीज़ें मिलती हैं आपको वहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यार आपको नहीं पता तो जल्दी पता लगा के आओ फटाफट, और जिसको पता है कमेंट करके बताओ क्या है, मैं नहीं बताऊँगा, बस आपको पता ही है, है ना, सब अच्छे बच्चे हो, ठीक है। थ्री लॉज ऑफ mandel, हमें ये लेटेस्ट सिलेबस है 2024 का आया है बोर्ड से, ठीक है। तो यार आपको सिलेबस से पढ़ना, class 10 ICSE board exams में बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे बोर्ड एग्जाम्स में, नॉट ICSE बट बहुत इंपॉर्टेंट है सिलेबस के अकॉर्डिंग चलना, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। अब यार genetics है क्या, अब बोलोगे चलो genetics तो हमें बता दिया आपने, चैप्टर का नाम genetics है, पर genetics है क्या यार, एक biology की ब्रांच है, ऑब्वियसली biology की ब्रांच है क्योंकि हम biology पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री तो पढ़ नहीं रहे, ठीक है। ये हम, ये डील करती है स्टडी ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है। आप बोलोगे स्टडी ऑफ इनहेरिटेंस क्या है भाई, हमें तो बहुत अब वो लग रहा है बहुत खतरनाक, हम लेक्चर हटा रहे हैं, अब हम खेलेंगे गेम। नहीं, नहीं करना ऐसा, I know आप करोगे ऐसा पर कोई नहीं करेगा, ठीक है। I know आप अच्छे बच्चों, कोई नहीं करेगा ऐसा, ठीक है। हम्म, तो इनहेरिटेंस क्या है सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। अरे चिंता मत करो, ठीक है। इनहेरिटेंस क्या है, इनहेरिटेंस है ट्रांसफॉर्मे-, ट्रांसफॉर्मेशन निकलता है, ट्रांसमिशन ऑफ कैरेक्टर्स, ठीक है। पेरेंट से progeny, what is progeny, one generation to next, newborn, okay. तो यार देखो अगर कोई पेरेंट है और उनका कोई न्यू बॉर्न बेबी हुआ है, ठीक है, तो उस बेबी की जैसे जो फीचर, कुछ फीचर्स होंगे, कैरेक्टर्स होंगे, वो पेरेंट्स से ही तो मैच करेंगे ऑब्वियसली, ठीक है। I will give you an example, बहुत अच्छा सा एग्जांपल देंगे। हम्म, ठीक है, मान लो दो लोग हैं, एक है राम, एक है सीता, ठीक है, राम सीता नहीं, ठीक है, चलो यार यही है, ठीक है। अगर उनका कोई न्यू बॉर्न हुआ है तो ऐसा हुआ, उन्होंने देखा कि यार राम ने देखा कि यार मेरा बेटा जो है उसकी नाक तो मेरे से मिलती है, या तो यार ऐसा क्या है, यही तो है हैरी, यही तो है इनहेरिटेंस। तो उन्हें यही पता चला यार कि यार क्या है कैरेक्टर्स ट्रांसफर, कि कैरेक्टर्स का ट्रांसमिशन होता है पेरेंट्स से न्यू बॉर्न को, ठीक है। तो यार genetics तो हमें समझ आ गया कि बॉडी फीचर्स का ट्रांस क्या है, क्या है genetics, स्टडी ऑफ हेरिडिटी है। आप बोलोगे यार अभी तो आप बोल रहे थे ये है ये है वो इनहेरिटेंस हेरिडिटी, हेरिडिटी तो हमने कुछ नहीं पढ़ा। हेरिडिटी, हेरिडिटी भी तो यही है। The term heredity may be defined as transmission of genetically based characteristics from parents to offspring. बस अब बोलोगे यार ये तो कुछ हमें सर के ऊपर से चले गया, क्यों गया सर के ऊपर? सुनो मेरी बात, लाइक बिगेट्स लाइक क्या है ये? ऐसा क्वेश्चन बन जाता है सैम्पल पेपर या कभी बन सकता है कि what is like begets like. इसका ये मतलब है कि यंग वन अपने पेरेंट्स की तरह ही लगेंगे, एंड इट्स ऑब्वियस। देखो यंग वंस अपने पेरेंट्स की तरह ही तो लगेंगे। For example cats can not produce dogs, obviously cats produce cats. Mango germinates into a mango tree. Human gives birth on, human gives birth, sorry I am sorry, human gives birth only to humans. Humans, humans को ही तो देंगे बर्थ, ऑब्वियसली यार, ये तो कॉमन सेंस वाली बात है, ठीक है। जैसे even the bacteria which grows in milk undergo hundreds of generation each day and continue to produce the same type of bacteria and not of any different type. देख लो यार हर चीज़ में यह है। तो यार मतलब अपना जो वो है पेरेंट्स, पेरेंट्स का जो वो है वो कैरेक्टर ऑफस्प्रिंग में ही तो जाएगा, कैरेक्टरिस्टिक्स जो भी है। जैसे यार जैसे देखो कैरेक्टर क्या होता है, जैसे क्या कलर ऑफ आईज हो गया, हेयर शेप हो गया, आईब्रोज हो गया, hair on the middle joints of finger, तो ये कैरेक्टर है। और ट्रेट्स क्या है, ट्रेट से कैसा कैरेक्टर है, ब्राउन कलर की आईज है, ब्लू कलर की आईज है, हेयर कर्ली है, स्ट्रेट है, आईब्रोज हैवी है, बुशी है, थिन है, ठीक है। कलर विजन क्या है, नॉर्मल है, रेड है, ग्रीन है, क्या है। लिप्स कैसे हैं, लिप्स क्या हो गया कैरेक्टर, और ट्रेट्स क्या हो गया, थिक और थिन। ब्लड ग्रुप क्या हो गया, positive negative R H blood group, है ना। तो यही तो है कैरेक्टर्स, हमें पता लग गया क्या, ट्रेट्स भी पता लग गया, हेरिडिटी भी पता लग गया, genetics भी पता लग गया, ठीक है।
ठीक है, इनहेरिटेंस भी, यही इनहेरिटेंस भी पता लग गया था, हमें पता चल गया था कि ट्रांसमिश-, ट्रांसमिशन ऑफ कैरेक्टर्स है, ठीक है। ये आपको सब पता है, बस थोड़ा सा आपको रिवीजन सबको पता है, ठीक है, ठीक है। तो ग्रेगोर जो मैं, अब ग्रेगोर mandel कौन है? ये एक साइंटिस्ट है। उन्होंने मतलब क्या करा, सात साल एक पी के प्लांट पे, ये एन है, ठीक है, पी के प्लांट, पी प्लांट में क्या करें, एक्सपेरिमेंट्स करें, और तभी उन्हें पता चला लिविंग ऑर्गेनिज्म में law of inheritance, इनहेरिटेंस अभी पढ़ा हमने, देख लो, ठीक है। तो अब बोलोगे यार इनको कैसे, मतलब ये कैसे लोग हैं यार, तो मतलब इन्होंने ऐसा क्यों करा, इनको फादर ऑफ genetics है ये, मतलब आप बोलोगे ना कि यार पी प्लांट ही क्यों चुना इन्होंने, इनको कुछ और क्यों नहीं दिखा, इन पे इतने गार्डन में यार इतने प्लांट उनको, मतलब पी प्लांट पे क्या ऐसी खासियत थी जो उसी को चुना गया। तो देखो Gregor Mendel choose pea plant क्यों, बिकॉज बहुत जल्दी उग जाते थे, ठीक है, और इनकी वैरायटी ऑफ ट्रेट्स, मतलब देखो वैरायटी ऑफ ट्रेट्स, ट्रेट्स क्या पढ़ा था हमने, जैसे आई कलर क्या हो सकता है, ब्राउन और ब्लू, तो यार मतलब इनकी बहुत ज़्यादा वो है वैरायटी। देखो दिखाती हूँ मैं आपको, सीड कलर देखो क्या क्या हो सकता था, येलो और ग्रीन, क्या है ये दोनों, देखो सीड फॉर्म जो लिखा है वो क्या है, कैरेक्टर, और ये राउंड और रिंकल्ड क्या है, ट्रेट्स। सीड कलर क्या है लिखा हुआ है, सीड कलर क्या है, कैरेक्टर, येलो और ग्रीन क्या है, ट्रेट्स। पॉड फॉर्म क्या लिखा है, क्या क्या है, कैरेक्टर, और वो क्या है, traits, inflated and constructed. Pod colour क्या लिखा है, कैरेक्टर है, ग्रीन और येलो क्या है, ट्रेट्स, ठीक है। अब थ्री लॉज ऑफ mandel, ठीक है, mandel के बारे में तो आपको सब पता चल गया है, ये थे mandel, ठीक है। ये मैं अभी आप अभी ये नहीं करेंगे, अब हम टर्म्स करेंगे कुछ टर्मिनोलॉजी। मोनोहाइब्रिड क्रॉस, ये एक क्रॉस बिटवीन, देखो अगर हम एक सिंगल कैरेक्टर की बात करें, ठीक है, जैसे ये प्लांट टॉल है तो हम सिर्फ बात कर रहे हैं कि प्लांट टॉल है, है ना, मतलब सिर्फ एक ही प्लांट कर रहे हैं, एक ही बात कर रहे हैं ना कि प्लांट देखो भाई साहब ये टॉल है और ये डॉर्फ है, डॉर्फ छोटा है, एक प्लांट टॉ-, टॉल है और एक छोटा है, तो अगर इन दोनों के बीच में क्रॉस लगा है, ठीक है, है ना, मतलब एक टॉल है एक डॉर्फ है। मोनोहाइब्रिड क्रॉस में क्या है, एक, एक ही कैरेक्टर की बात होती है, या मतलब एक ही चीज़ की बात हो रही है ना, है ना, हाइट टॉल या डॉर्फ। अब देखो टॉल प्लांट है, ये डॉर्फ प्लांट है, ठीक है। अब डाई हाइब्रिड क्रॉस में क्या है, अब ये दो कैरेक्टर की बात करेंगे, राउंड भी है और ग्रीन कलर भी है, रिंकल्ड भी है, रिंकल्ड भी है, येलो भी है, है ना। तो ये इसमें क्या है, अगर हम टू कैरेक्टर को एक बार में स्टडी करेंगे तो वह है डाई हाइब्रिड, और अगर हम एक कैरेक्टर को करेंगे तो वह है मोनो हाइब्रिड। बस सिंपल सी बात, ठीक।
डाई हाइब्रिड में कितने कैरेक्टर को हम करते हैं स्टडी? दो। ये देखो एक राउंड भी है, राउंड भी है, ग्रीन भी है, राउंड भी है, ग्रीन भी है, रिंकल्ड भी है, येलो भी है, रिंकल्ड भी है, येलो भी है। तो दो कैरेक्टर को मोनोहाइब्रिड में एक ही कैरेक्टर को क्या है, देखो उसकी हाइट क्या है, टॉल है और एक डॉर्फ है, बस इन दोनों के बीच में क्रॉस, बस याद रखो। अब म्यूटेशन क्या है, देखो the sudden change in one or more genes which changes the heredity materials of a cell which in turns change the character of an organism. अब देखो इस बच्चे की उंगलियां कैसी हो गई है, कैसी हैं देखो, क्या इसके पेरेंट्स की उंगलियां ऐसी हैं? नहीं। आप बोलोगे यार अभी तो आपने बताया कि young one looks like their parents, नहीं ये सच बात है, young one look like their parents है, पर कभी कभी देखो जीन्स में चेंजेस हो जाते हैं। अब आप बोलोगे यार आपने सब पढ़ा दिया, मतलब इंट्रोडक्शन में अभी सब थोड़ी पढ़ा हमने, पर आपने ये तो हमें बिल्कुल भी नहीं बताया व्हाट इज़ जीन। भाई जीन क्या है, आपने genetics पढ़ाया, पर जीन तो genetics का ही हमें कुछ लग रहा है सिमिलर वर्ड। तो देखो यार डीएनए में कुछ स्पेसिफिक पार्ट्स होते हैं, ठीक है, ठीक है, स्पेसिफिक क्रोमोसोम्स के मान लो कुछ स्पेसिफिक पार्ट्स होते हैं जो हमें बताता है कि यार ये क्या, इसकी हेरिडिटी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगा, मतलब ये क्या होगा इसकी फीचर्स। आप बोलोगे कुछ समझ नहीं आया। हेरिडिटी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है, सबसे पहले भी मैंने आपको बताया व्हाट इज़ हेरिडिटी, अब आपको मैंने अभी अभी बताया व्हाट इज़ हेरिडिटी, रिकॉल करो। <coughs> Sorry, transmission of genetically based characteristics है ना। क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हम देखो यार उनके पेरेंट्स की फिंगर ऐसी नहीं होगी, पर क्या हुआ एकदम से चेंज आ गया, क्या हुआ जीन्स में कुछ चेंज आ गए, तो इसीलिए हेरिडिटी। अब यार वो देखो हेरिडिटी मटेरियल्स ही डिटरमाइन करती है, पर अगर उसी में चेंज आ जाएगा तो यार बेचारे कैरेक्टर भी चेंज हो जाएगा ऑर्गेनिज्म का, है ना। यही तो बात हुई, sudden change in one or more genes which changes the heredity materials of a cell. देखो हेरिडिटी मटेरियल ही चेंज कर दिया, क्यों? क्योंकि जीन हेरिडिटी मटेरियल को देखती है, पर यार जीन में ही हमने चेंज लिया, यही तो बात है, है ना। ठीक है, अब देखो अब आएगा इंटरेस्टिंग बात, होमोलोगस क्रोमोसोम। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ पिछली वीडियो किसने देखी है, जल्दी जल्दी करो, देखी है ना तो आपको पता होगा, ये पूरा अच्छे से पता होगा। तो यार जिसने नहीं देखी मैं दोबारा बोल रही हूँ देख लो यार, मैं बार बार बोल रही हूँ कुछ रीज़न तो होगा, ठीक है। होमोलोगस क्रोमोसोम देखो सेम जीन, यहाँ देखो ये क्रोमोसोम होते हैं, नहीं पढ़ी है तो आपको पढ़ना पड़ेगा, बता रही हूँ देख लो। देखो ये क्रोमोसोम है, सेम जीन है, ये देखो कुछ सेम जीन है, और जो हेरिडिटी करते हैं बोला जीन तो दिख नहीं है, पर ठीक है फिर कोई बात नहीं अगर आपको इस पर ऑब्जेक्शन है। देखो सेम शेप है, सेम साइज है, वही सेम शेप है सेम साइज है, और क्या चाहिए आपको। बस होमोलोगस क्रोमोसोम क्या है, pair of chromosome, same shape same size, simple, same size, क्या बोल रही हूँ sorry, same shape and size same है। देखो से शेप भी सेम है साइज भी सेम है, Analogous chromosome different shape different shape, देखो यार नाम ही ऐसा है, ठीक है, डिफरेंट शेप डिफरेंट, थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, थोड़ा सा ऑटो करेक्ट हो गया, सॉरी फॉर दैट, ठीक है। क्या है, डिफरेंट शेप डिफरेंट साइज, बस ऐसा, बस ये ऐसे नहीं, देखो ऐसे सेम शेप नहीं होगा, ये थोड़ा छोटा होगा या, या एनालॉगस क्रोमोसोम में कोई छोटा होगा कोई बड़ा होगा। फिनोटाइप क्या है, ये देखो इतना मस्त एग्जाम्पल है, ये देखो अब ये दिख रहा है मेरे को, देखने में दिख रहा है मेरे को भाई ये तो चूहा है, तो इसका फिनोटाइप है भाई देखने में तो चूहा है, है ना। पर यार अगर मैं इसे जीनोटाइप में देखूं तो यार ये तो इसके तो मैं जीन्स में जीन जीन के लेवल में देखूं, ठीक है, तब ये मेरे को यार लगेगा यार तो क्या ही बोलूँ मैं, मतलब देखो जीनोटाइप क्या है, अगर हम जीन के लेवल पे देखें, जीन में देखें मतलब जेने जीनोटाइप जीन्स जीनोटाइप में करें या जैसे जैसे डीएनए डीएनए ऐसे डीएनए आरएनए चीज़ों को देखें, ठीक है। अब एलिलीज क्या है, a pair of contrasting characters. अब देखो इसमें देखो आई कलर ऐसे है यार, एक सेकेंड, आई कलर ये से मार्क किया, बॉडी टाइप मतलब कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स है। देखो जैसे टी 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 क्या है ये आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है, रुको फिर ये पढ़ो पहले। अब देखो होमोजाइगस क्या है, जब आपको दो आइडेंटिकल जीन्स मिल रहे हैं सेम, जैसे टी, ये टी टी मतलब होता है टॉल टॉल और ये स्मॉल टी होता है डॉर्फ डॉर्फ मतलब टॉल टॉल नहीं टॉल, ये टी टी टॉल और ये डबल टी मतलब डॉर्फ मतलब छोटा। अब देखो होमोजाइगस में क्या होता है, दो आइडेंटिकल जीन लेते हैं, ठीक है, मतलब दे-, देखो सेम है ना टी टी और ये दोनों सेम है, सिंपल सी बात सेम है। अब हेट्रोजाइगस में सेम नहीं लेंगे, इसमें लेंगे यार एक बड़ा टी एक छोटा टी, है ना, एक बड़ा टी एक छोटा टी, ऐसे अलग अलग लेंगे, बस सिंपल सी बात है। डोमिनेंट क्या है, देखो डोमिनेंट ये होता है बड़ा भाई और रेसेसिव होता है छोटा भाई। ये बड़ा भाई है, इसका सारा बात माना जाता है, है ना, तो ये हर बार अपने आप को क्या, देखो यहाँ पे एक लिखा होगा इसके डोमिनेंट, देखो ये क्या करता है, ये दोनों में एक्सप्रेस कर लेता है, दोनों में ही तो करता है ये, देखो होमोजाइगस में था ये, इसका एग्जाम्पल यार कहाँ लिखा है, इसका एग्जाम्पल नहीं लिख पाई मैं, सॉरी यार थोड़ा सा गलती हो गई, इसका एग्जाम्पल नहीं लिखा है यहाँ पे। इसका एग्जाम्पल क्या है, छोट बड़ा टी एंड स्मॉल टी, ठीक है, सॉरी फॉर दैट। देखो होमोजाइगस में देखो ये हर जगह एक्सप्रेस कर रहा है, है ना, यहाँ देखो एक, एक, एक बार को यहाँ भी कर रहा है, देखो ए, एक एग्जाम्पल में एक बार यहाँ भी कर रहा है, देखो एक बार यहाँ भी कर रहा है और दूसरी बार यहाँ तो करेगा ही, big T and small T में तो करेगा ही, ये देखो ऐसे करेगा ही, है ना।
तो इसके ये है, ये हर जगह एक्सप्रेस करता है, होमोजाइगस में भी करेगा, हेट्रोजाइगस में करेगा। होमोजाइगस क्या होता है, जिसमें दोनों सेम हो, T T T T. Heterozygous में क्या होगा, जिसमें दोनों डिफरेंट हो, बड़ा टी छोटा टी, ठीक है। डोमिनेंट क्या है, जो दोनों में एक्सप्रेस कर पाए। रेसेसिव क्या है, जो सिर्फ होमोजाइगस में कर पाए, बेचारा बेचारा इसी में कर पाता है, कभी ऐसा इसी में कर पाता है बेचारा। छोटा भाई, छोटा भाई का बहुत बुरा हुआ, बहुत बुरा बेचारा, है ना। तो अब देखो हो ये, अब बताओ क्या बताया था मैंने भी, क्या बताया था बताओ। डोमिनेंट वो होता है जो दोनों में कर पाए अपने आप को एक्सप्रेस, किसमें, होमोजाइगस में भी हेट्रोजाइगस में। देखो कर तो रहा है अपने आप को, पहले दिख, मतलब पहले आना इनके लिए वो है। अभी के लिए आप इतना समझो, ठीक है। ये देखो ये पहले आ पा रहा है, बस एक ही बार आ पाता है होमोजाइगस पर, हेट्रोजाइगस में होता है big T and small T, तो ये इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, बस। और रेसेसिव क्या है, जो सिर्फ होमोजाइगस में बेचारा, ये रेसेसिव सिर्फ होमोजाइगस में ही आ पाता है। ये यही तो है एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल है उसका होमो हेट्रोजाइगस का, ठीक है। हेट्रोजाइगस में क्या है, ये डोमिनेंट, डोमिनेंट जो बड़ा भाई है, डोमिनेंट जो इस पर डोमिनेंट है यार बेचारे पे, ठीक है। तो जो बड़ा भाई है ये डोमिनेंट जो है, है ना, वो किस पे आता है, किस में आता है, होमोजाइगस में भी आता है। ये देखो होमोजाइगस पे भी आ रहा है, ये है ना होमोजाइगस पे आ रहा है, और हेट्रोजाइगस पे भी आ रहा है। ये देखो हेट्रोजाइगस पे क्यों नहीं आ रहा है, ये दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखो यही है, ये हेट्रोजाइगस का एग्जाम्पल है। हेट्रोजाइगस पे भी आ रहा है तो दोनों कह रहा है मैं तो ऐश से जीता हूँ और दोनों, दोनों में अपने आप को एक्सप्रेस कर लेता हूँ, है ना। पर बेचारा छोटा भाई सिर्फ होमोजाइगस में कर पाता है, बस यही है बात इसमें, ठीक है। अब sex determination in human beings depend on a pair of chromosomes, ठीक है। अब यार क्या है ये, ठीक है, there are two types of sex chromosomes, one is called X chromosome and the other is called Y chromosome, occurs in pairs and are designed as twenty third pair of chromosomes in males it is X Y and in females it is X S, ठीक है। तो यार हम सेक्स कैसे डिटरमाइन कर पाता है किसी भी ऑर्गेन, ऑर्गेनिज्म का, है ना। तो दो होते हैं, देखो एक होता है एक्स, एक होता है वाई, ठीक है। मेल्स में होता है X Y, sorry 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 एक गलती बोल दी मैंने, सॉरी I am sorry, ठीक है। मेल्स में होता है एक्स एस और फीमेल्स में होता है एक्स वाई। मेल्स में आपको याद रखना है, मेल्स में होता है एक्स एक्स और फीमेल्स में होता है एक्स वाई, ठीक है। ये आपको थोड़ा सा भी कॉम्प्लिकेटेड लगेगा बट समझो, ठीक है। The sex determining mechanism in human beings is called X X X Y type in human beings. Male में मेल का स्पर्म क्या होता है, सॉरी मेल का गैमेट क्या होता है, स्पर्म। फीमेल का होता है, फीमेल का गैमेट होता है एग, ठीक है। मेल का क्या होता है, स्पर्म, फीमेल का होता है एग, ठीक है। तो देखो मेल कंटेन्स, अब ये वाला क्वेश्चन पता है कहाँ आया था, अभी जो एग्जाम हुए ICSE 2023 के क्या क्वेश्चन आया था सुनो, कि जो फीमेल के गैमेट होता है वो कौन सा क्रोमोसोम लेता है, ठीक है। मेल का क्या लेता है, इधर एक्स और वाई दोनों में से ले सकता है। मेन मेल का कौन सा होता है, स्पर्म, वो क्या ले सकता है, एक्स और वाई। पर जो फीमेल का होता है एग, वो सिर्फ एक्स ही लेगा, ठीक है। बस समझ आ गया, आ गया होगा, नहीं आया कमेंट करो, नहीं आया एक और बच्चे समझा ही देते हैं, कोई नहीं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। दो होते हैं, एक होता है एक्स, एक होता है क्रोमोसोम, सेक्स क्रोमोसोम दो होता है, एक होता है एक्स, एक होता है वाई, ठीक है। मेल्स में होता है एक्स वाई, फीमेल्स में होता है एक्स एक्स, ठीक है। ह्यूमन का गैमेट होता है स्पर्म, फीमेल का होता है एग, ठीक है। मेल के पास एक्स वाई कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि दोनों होंगे, कोई भी हो सकता है, और फीमेल के साथ सिर्फ एक्स होगा, ठीक है। The sex of a child depends upon the kind of sperm that fertilize the egg during fertilization, okay. तो क्या है यार, बच्चे का हमें जेंडर कैसे हमें पता लगेगा, तो यार किस टाइप का स्पर्म होगा ये आपको भी समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। अभी अभी हम आगे यूनिट्स में पढ़ेंगे तब रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आपको सब समझ आएगा, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्या बोल रही हूँ मैं, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अभी तक इसमें इतना नहीं आता इस चैप्टर से, ठीक है, नहीं आएगा, नहीं आएगा, बस जितना मैं बता रही हूँ उतना करो, ठीक है। Sex linked inheritance is the appearance of a trait और a character due to the presence of an allele either on the X और वाई क्रोमोसोम। एलीली तो हमने छोड़ ही दिया, एलील एलीली जो बोलते हैं एलीलीज, ठीक है। पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स, देखो टी टी क्या था ये? अभी बताया ना आपको, टी टी बड़ा भाई छोटा भाई, डोमिनेंट रिसेसिव, है ना। देखो दोनों कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हैं, कुछ नहीं आ रहा है समझ, नहीं आ रहा है, लास्ट में करते हैं, कोई बात नहीं, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग नहीं है अभी, बस ये थोड़ा सा बचा है फिर ख़त्म करती हूँ अभी, ठीक है। या कर लो अब देखो, ठीक है। और यार हमें पता कैसे चलेगा उस जो हमारा वो निकला है, क्या बोलते हैं उसे, प्रोजेनी, उसका हमारा क्या जेंडर होगा, है ना, क्या सेक्स होगा, तो यार क्या होगा, वो ट्रेट क्या था कि कलर, आई कलर क्या, मतलब ब्लू होगा, ग्रीन होगा, कैरेक्टर क्या था, तो ऐसी क्या होगा मतलब, तो ये हमें पता चलता है या एक्स क्रोमोसोम से या वाई क्रोमोसोम है। अगर उसमें एक्स क्रोमोसोम होंगे तो फीमेल का फीमेल होगा, वाई क्रोमोसोम होंगे तो मेल होगा। तो ये तो अभी एक्स, ये अब इतना आपको नहीं जानना है, ठीक है। ये है बहुत important topic, colour blindness and haemophilia, ये वाला क्वेश्चन भी आया था, ठीक है, हेमोफिलिया का। देखो कलर ब्लाइंडनेस एंड हेमोफिलिया ये are the common sex linked inheritant inherited diseases found in human beings, ठीक है, ह्यूमन बींग्स में पाई जाती है कलर ब्लाइंडनेस एंड हीमोफिलिया। ये क्या करती है, ठीक है, ये पता है कि ये आपको, ये देखो सुनो, ये मेल्स को नहीं करेंगी, ये मेल को, एक सेकेंड, ये फीमेल्स को नहीं करती है, मतलब फीमेल्स को नहीं होगी, पर अगर उनके मेल्स के पास जीन्स होगा, एक्स क्रोमोसोम होगा, मतलब सुनो फीमेल कैरियर होती है। नहीं आ रहा समझ, नहीं आ रहा, सांस लो, ठंडी सांस लो, लो लो लो, टाइम जल्दी ले लो, थोड़ा सा रिलैक्स करो, पानी पी के आओ, पानी पी के आओ, उठो उठो, पानी पी के आओ, फटाफट जाओ। I am waiting, I am waiting, जल्दी पी लो पी लो पी लो, पानी से थोड़ा अच्छा रहेगा। क्या बोलते हैं इसे, याद नहीं आ रहा मेरे को। थोड़ा रिलैक्स करो, चलो बहुत हो गया। हम्म, क्या कर रहे थे हम? कलर ब्लाइंडनेस, ठीक है। ये पता है क्यों होती है? क्योंकि जो हमारा रेसेसिव जीन होता है, रेसेसिव क्या होता है? स्मॉल टी, है ना, उनकी वजह से एक्स क्रोमोसोम में। कुछ भी समझ नहीं आया? आया नहीं आया, ठीक है सुनो। तो देखो बेसिकली हेमोफिलिया क्या है और कलर ब्लाइंडनेस क्या, मतलब किसको होती है, इसका बहुत बड़ा वो क्वेश्चन आ सकता है, तो ये बात समझो, ठीक है। ठीक है, हाँ क्या कर रहे थे हम? कलर ब्लाइंडनेस एंड हेमोफिलिया। देखो इसमें आपको इतना टेंशन नहीं लेने की ज़रूरत है। इसमें देखो आपको ये जानना है, हेमोफिलिया एक जेनेटिक डिसऑर्डर है। इसमें क्या होता है कि ना ब्लीडिंग अगर थोड़ी सी भी आपको खरोच आ जाए, बहुत ही ख़तरनाक बीमारी होती है, थोड़ी सी भी खरोच आ जाए मतलब ब्लीडिंग हो, वो रुकती ही नहीं है, क्योंकि ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती है। आप बोलोगे ब्लड क्लॉटिंग होते हैं वो सर्कुलेटरी सिस्टम में पढ़ेंगे, डोंट पैनिक, ओके पैनिक नहीं करना, कुछ पैनिक क्यों करोगे आप, ठीक है। तो क्या है ये, ठीक है, तो हेमोफिलिया एक जेनेटिक डिसऑर्डर है। अब ये ना सिर्फ सबसे ज़्यादा तो मेल में होता है, ठीक है, ठीक है। अब बस आपको इतना जानना है, आई डोंट थिंक सो आपको और जानने की ज़रूरत है। हम्म, आपके सिलेबस में इतना ही है। देखो दिखा देती हूँ मैं आपको, विश्वास नहीं है तो अभी हमें कुछ चीज़ें बची है, अभी करेंगे, डोंट, ठीक है। देखो बस मतलब इनका इतना एक्सप्लेनेशन नहीं करना हमें, ओके। अगर तभी भी चाहिए तो बोल देना, मैं बता दूँगी, पर अभी नहीं, ठीक है। बस कलर ब्लाइंडनेस में तो बस कलर नहीं दिखता है, हेमोफिलिया में बस कलर, हेमोफिलिया ज़्यादा ख़तरनाक है, ठीक है, क्योंकि इसमें क्या होता है ना, हेमोफिलिया में यह ब्लड क्लॉटिंग ही नहीं होती है, मतलब उससे आपका ब्लड रुकेगा ही नहीं, तो बहुत बढ़िया है, सारा ब्लड ही निकल जाएगा तो आप क्या करोगे। तो इसमें यह सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है।
है ना, ठीक है। अब हमारा ये सब तो डन है। अच्छा यहाँ पे ठीक है, देखो colour blindness, the gene for colour blindness is present और कलर ब्लाइंडनेस एक्स क्रोमोसोम पे प्रेजेंट है। The daughter of a colour blind father, अगर कोई फादर है जो कलर ब्लाइंड है, ठीक है, ठीक है, तो ठीक है, अगर कोई फादर कलर ब्लाइंड है तो उनकी डॉटर जो होगी वो कलर ब्लाइंड तभी होगी जब मदर कैरियर ऑफ डिजीज होगी, ठीक है। Where the defect appears in the son even in the presence of a single recessive gene, ठीक है, ओके, मतलब अगर जीन एक्स एक्स होगा, है ना, ठीक है, एक्स एक्स होगा तो डॉटर कलर ब्लाइंड होगी, पर अगर जीन एक्स वाई होगा, है ना, तो मतलब होना ही है, जो सन और डॉटर है उन दोनों को होना ही है, पर डॉटर में ये है तभी होगी जब मदर कैरियर होगी, मतलब एक्स एक्स होगा, हाँ एक्स एक्स होगा, पर नहीं, पर अगर, पर जो बेटा होगा उसमें क्यों तब होगी, तब मतलब उसमें, उसमें एक्स वाई से भी हो जाएगी, ठीक है, नहीं है समझ। देखो अगर कोई पे, अगर कोई फादर है, ठीक है, और उनको कलर ब्लाइंडनेस है और उनकी बेटी जो है वो हुई, है ना, तो उनकी बेटी को भी कलर ब्लाइंडनेस होगा क्या? होगा, पर कब होगा, इस कंडीशन है अगर उन, अगर मदर कैरियर होगी डिजीज़ की, अब लोग को समझ नहीं आया, मतलब उनके पास X Y X X chromosome किसका होता है, किसका, फीमेल का, तो क्या होगा उस पर एक्स एक्स और एक्स वाई बोलते हैं ना, एक्स एक्स क्रोमोसोम होगा। पर अगर सन की बारी आई तो अगर एक्स वाई भी हो, अगर एक क्रोमोसोम जैसे उसमें तो एक्स एक्स हो रहा है, पर यार एक्स वाई भी है ना, तब भी हो जाएगा बस, ठीक है। अब हेमोफिलिया क्या है, ये डिजीज़ है जो कि किस female to the some of the male offspring, ठीक है, फीमेल से जाती है, ठीक है, ठीक है, फीमेल अगर आप, अगर किस कोई मदर है, मदर है उसके सन को जाएगी, ठीक है। The possibility of a female becoming a haemophilic is extremely rare. यार देखो, हाँ अब देखो समझो, जो फीमेल है मतलब यार ये आप हेमोफिलिया जो है वो मेल को ही क्यों होती है, क्योंकि देखो जो वो है डॉटर, जो मदर है, मदर से ये मदर से ये बीमारी सीधा किसको जाती है, सन को। तो यार जब मदर से सन को जाती है, है ना, Because mother of such female, the possibility of female becoming a, a hemophilic extremely rare because mother of such a female has to be at least carrier and father should be hemophilic. ठीक है, तो ऐसा हो नहीं सकता, इसलिए सबसे ज़्यादा मेल ही होते हैं, है ना। अब देखो, अब हमारे तीन लॉज बचे हैं जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो ऐसे पूछे जाते हैं, मतलब आपको रटने वाले टाइप के होते हैं, पर नहीं, हम रटेंगे नहीं। अब देखो लॉ ऑफ डोमिनेंस क्या बताते हैं, जब हम दो पेयर, दो कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स के पेयर को एक साथ वो कराते हैं क्रॉस, है ना, ये तो क्या होता है, है ना, ये बात ये इसमें से, ठीक है। तो क्या है, law demonstrate that when one pair of contrasting characters are crossed with each other, F1 generation its phenotype shows only one character, है ना। जो कैरेक्टर दिखता है उसे बोलते हैं डोमिनेंट, और well suppressed character is called recessive. इसके ना हम questions करेंगे तब आपको ढंग से समझ आएगा, है ना। Mendel's law of segregation states that during the formation, अब देखो यार सेग्रीगेशन का लॉ क्या है वो भी अब करते हैं, अभी ढंग से करेंगे। वो बोलता है जब गैमीट फॉर्मेशन होता है, what is sperm and egg का फॉर्मेशन होता है, तो ह-, तो यार स्पर्म और एग का फॉर्मेशन होता है तो जीन होता है ना, वो सेपरेट होकर जाता है एक दूसरे से। क्यों? क्योंकि सिर्फ वो एक एलील ही कलेक्ट करना है ना। कुछ समझ नहीं आया? I know नहीं है, सुनो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है ये, बट नहीं है, ठीक है। अब हम एलील कर लेते हैं पहले, ये, ये भी करेंगे, अभी हम दोबारा करेंगे सब कुछ, चिंता मत करो, ठीक है। एलीज क्या है? A pair of contrasting characters, मतलब ठीक है, एक जो है टंग का कैरेक्टर है, ठीक है, अ, तो क्या है, एक टंग रोल कर रहा है और एक टंग नहीं कर पाता है रोल, है ना, तो ये एलीली है। एली क्यों है, एलीज क्यों है? क्योंकि यार एक तो टंग रोल कर पा रहा है, एक नहीं कर पा रहा है। अब सुनो, normally every gene has two alternative forms for a character producing different effects. These alternative forms are called the alleles. For example, in the character of tongue rolling, tongue rolling, there are two possibilities. Either one can roll the tongue or cannot. Thus, there are two alleles of the genes, one for rolling and the other for non-rolling. बस यही है alleles, ठीक है। Alternate form of gene ही है बस allele, ठीक है। हम्म, हम्म, हम लॉस कर रहे थे ना।
ठीक है, तो इसे हम याद करेंगे। ठीक है, Mendel's law of dominance state that when one pair of contrasting characters are crossed with each other, F1 generation its phenotype shows only one character. The character that is visible is called dominant while the suppressed character is called recessive. ठीक है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में क्या होता है, जब हम जेमी गैमीट का फॉर्मेशन होता है तो हर जीन सेप-, एक हर जीन सेपरेट कर जाते हैं एक दूसरे से, ठीक है, ताकि हर एक, हर गैमीट सिर्फ एक एलीली को कैरी करे एक जीन के लिए। क्या हो गया, थोड़ा सा वो हो रहा है कंफ्यूजन को समझ नहीं आ रहा आपको। अगर लव डोमिनेंट तो समझ आ गया, पर यार ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आपको लग रहा है, नो। ठीक है, मैं थोड़ा आसान भाषा में समझाने की आपको कोशिश करती हूँ, ठीक है। ओके, ठीक है, हम लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को पता है क्या कहते हैं, law of purity of gametes. इसमें क्या होता है, the two members of pair of factors separate during the formation of gametes, they do not blend but segregate और separate into different gametes. The gametes combine together by a random fusion at the time of zygote formation. कुछ समझ नहीं आया? अच्छा सुनो, फिर ऐसा करते हैं, रुको, इसका पहले हम ये करते हैं पन्नेट स्क्वायर, तब आपको थोड़ा समझ आएगा किसमें। देखो, एक होमोजाइगस प्लांट है। होमोजाइगस मतलब क्या होता था, सिर्फ एक कैरेक्टर की दो, बोलो एक। हम्म, तो क्या है, एक एक्सियल फ्लावर ए है और टर्मिनल फ्लावर, एक्सियल एक सेकंड, कौन है एक्सियल फ्लावर और डोमिनेंट, मतलब एक्सियल ए पहले आएगा, पहले एक बड़ा ए फिर छोटा है, ठीक है, पहले बड़ा है फिर छोटा है। मैं आपको दिखाती हूँ एक्सियल फ्लावर क्या होता है। ये रहा, हम्म, ये देखो, ये एक्सियल, ये टर्मिनल, मतलब ये देखो ये पूरा कहाँ पे है, बीच में, और ये ऐसे कहीं पे ऐसे इसमें, समझ गए होगे, आपको पता है नो, ठीक है। हम्म, हम्म, ठीक है, तो अब, अब हमने इन दोनों को क्रॉस कराया तो यार हमें पता लग गया कि होमोजाइगस है। तो होमोजाइगस में कौन सा एक ही कैरेक्टर की बात हो रही है, तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस करेंगे। What is the phenotype and genotype? Phenotype और जीनोटाइप, जीनोटाइप जीन्स में होता है, ठीक है। देखो अब फिनोटाइप क्या है, एक्सियल फ्लावर्स क्यों, क्यों फिर हम दिख, हमें दिख क्या रहा है, एक्सियल फ्लावर्स इधर दिखेंगे, क्यों, क्योंकि ये पहले है, ये वाला ये पहला है और एक है एक्सियल फ्लावर्स, है ना, तभी तो जो दिखता है हमें वो ही है फिनोटाइप। और जीनोटाइप हमें क्या है, जीनोटाइप क्या है, ए ए, पहले ए फिर बाद में ए, क्योंकि ए क्या है, बड़ा वाला ए, ये डोमिनेंट और ये क्या है रेसेसिव। हम्म, ठीक है, तो अब देखो हमने इनको कराया, तो हम क्या करते हैं, ये रखा हमने ए ए, एक ए इधर रखा, ए, ये हम क्वेश्चन सीरीज अलग से करेंगे, तो इसमें मैं थोड़ा समझाने के लिए कर रही हूँ। एक ए इधर है, एक इधर है, और एक इधर रखते हैं, एक इधर। फिर देखो ए ए, ये ए, एक सेकेंड, ए ए यार एक और क्या है, ए ए फिर ए ए ए ए, ऐसे ही करते हैं, ठीक है। तो ये तो हमें पता लगे, ये मैं आपको ढंग से कराऊंगी, अभी थोड़ा समझाने के लिए करा रही हूँ, ठीक है। Draw Punnett Punnett square board to show the gametes and offspring, offsprings. कहाँ है ये वाला? अच्छा सेकंड क्वेश्चन था, अच्छा हाँ। What is the phenotypic ratio and genotypic ratio in second. देखो फिनोटाइप रेशियो क्या होता है, जो दिखता है तो देखो कितने दिख रहे हैं, ए कितने टोटल, मतलब टोटल ए ऐसे कितने हैं जो सब डोमिनेंट है, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, तो तीन, ठीक है। और टर्मिनल फ्लावर, फ्लावर कितना है, ये वाला जो छोटा है वो एक ही है, है ना। Law of dominance state that one two one that out of one pair of contrasting characters present together one express itself. तो यार लॉ ऑफ डोमिनेंस क्या बोलता है, जब हम दो कैरेक्टर कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स प्रेजेंट होते हैं एक साथ, एक साथ होते हैं, तो यार सिर्फ एक ही अपने आप को एक्सप्रेस करता है, दूसरा छुपा रहता है, फिर वो बाद में करता है, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन है, name two genetic disorders commonly seen in human males, it's haemophilia and colour blindness. ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, ये हम सब बाकी क्वेश्चन में बहुत क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, बहुत सारे करेंगे, डोंट तो ठीक है, डरो मत, बहुत सारे, ठीक है। देखो क्या, Mendel's law of segregation state that during the formation of gamete each gene separates from each other so that each gamete carries only one allele for each gene, है ना। कुछ समझ नहीं आया यार, समझने की कोशिश करो पहले। चलो तीन नंबर दोबारा करते हैं। अब देखो मेंडल लॉ ऑफ क्या करता है, जब दो पेयर को हम कॉन्ट्रास्टिंग पेयर्स को एक साथ क्रॉस कराता है तो सिर्फ एक ही पेयर अपना वो दिखाता है और एक ही पेयर एक्सप्रेस करता है, बाकी दूसरा हिडन रहता है, ठीक है। तो क्या बोलो एक बार, व्हाट इज मेंडल, बोलो law of dominance states that when one pair of contrasting characters are crossed with each other, F1 generation its phenotype shows only one character. The character that is visible is called as suppressed, uh, dominant, where the suppressed character is called recessive. बोलो। हम्म, हम्म, ठीक है, ठीक है, ठीक है, वेरी गुड, हम्म, सही बोला। तो लॉ ऑफ डोमिनेंस में क्या होता है, सिंपली एक कैरेक्टर अपने आप को दिखाता है और एक अपने आप को एक अपने आप को एक्सप्रेस करता है और एक अपने आप को हिडन रखता है, ठीक है। अब मेंडल्स लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या बोलता है, जब गेमीट का फॉर्मेशन होता है तो हर जीन, हर जीन सेपरेट हो जाती है, हर जीन एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। क्यों? ताकि, ताकि for each other so that each gamete carries only one allele for each gene. नहीं आया समझ? देखो देखो Mendel's law of segregation simply बोलता है कि यार जब गैमीट का फॉर्मेशन होता है तो हर एक जीन सेपरेट कर जाती है एक दूसरे से, एक दूसरे से सेपरेट हो जाती है अलग अलग। क्यों? ताकि हर एक गैमीट एक एलीली तो करे अपने पास। What is allele? Allele, allele यार थोड़ा प्रोनाउंसिएशन ख़राब है, सॉरी फॉर दैट। एलीली क्या है, ठीक है बताओ क्या बताया था मैं? टंग एक कोई रोल कर सकता है टंग और एक नहीं कर सकता, है ना। यहाँ पे रुको दिखाती हूँ। A pair of contrasting characters, a pair of contrasting characters are, are, are known as alleles, ठीक है। तो देखो कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स मतलब अलग अलग है उनकी खासियत, एक कर सकता है अपनी टंग रोल, एक नहीं कर सकता है। तो क्या, तो ताकि सबको अपने अलग अलग फीचर मिले उन दोनों गैमीट को। क्या बोलते हैं, Mendel's law of segregation states that during the formation of gamete each gene separate from each other, each other so that each gamete carries only one allele for one for each gene, ठीक है, simple. Law of independent assortment. Law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. In simple words, the law states that all transfer of a particular character from parents to offspring remains unaffected by other characters. देखो सिंपल सा क्या है इस लॉ में कि all transfer of a particular character, जब हम कोई पर्टिकुलर कैरेक्टर का ट्रांसफ़र करता है, सॉरी इस, इस सेकेंड, हम्म, ठीक है, जब हम okay, the law says that transfer of a particular character from parents to offspring, जब कैरेक्टर का वो होता है पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग, ऑफस्प्रिंग, ठीक है, तो यार ऑफस्प्रिंग किसी और कैरेक्टर का थोड़ी लेगा, उसी का तो लेगा, है ना। देखो इनको आपको ना रटना तो है ही, हाँ biology में रटना भी होता है, इसको आपको रटना ही है पूरे तीनों लॉज को, क्योंकि अभी आया था ये वाला सेग्रीगेशन, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, ये उसमें था सैंपल, ये स्पेसिमेन में भी था और एग्जाम में भी आया, वो भी सीधा ही क्वेश्चन आस्क होता है, आस्क होता है तो सारे सीधा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अब हम इनको करेंगे learn. Okay, law of dominance states that, बोलो पीछे पीछे बोलना है आपको असली में मुंह से बोलो।
Law of dominance state that when one pair of law of dominance state that when one pair of contrasting characters are crossed with each other, F1 generation its phenotype shows only one character. The character that is visible is called recessive dominant, whereas the suppressed character is called recessive. Law of segregation. Mendel's law of segregation states that during the formation of gamete, each gamete, each gene separates from each other so that each gamete carries only one allele for each gene. Mendel's law of independent assortment. देखो the law of independent, इसका बस इतनी डेफिनेशन है। Law of independent assortment state that the alleles of two or more different kinds of genes get sorted into gametes independently of one another. ठीक है, इनको आपको बेसिकली रटना होगा क्योंकि आप ये अभी समझना आपका थोड़ा मुश्किल है, तो आपको रटना है। ठीक है, अभी रट मैं रटवा रही हूँ। Law of independent assortment states that the alleles of two or more different kind different genes get sorted in, into gametes independently of one another. ठीक है, Law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. Law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. In simple words, the law states the transfer of that all transfer of particular character from parents to offspring remains unaffected by other characters. ठीक है, अब हम फुल रिवीजन करेंगे दोबारा से ढंग से, हम एक और बार समझेंगे, जिसको समझ नहीं आया तो ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो कोई बात नहीं। ठीक है, हमने सब कर लिया, थ्री लॉस कर लिया, मोनो हाइब्रिड डाई हाइब्रिड के मतलब इनके मैं क्वेश्चन कराऊँगी। ठीक है, ये हमारा बच्चा है, मोनो हाइब्रिड के मैं बहुत सारे करेंगे क्वेश्चन। ठीक है, ये बाद में आएँगे। ठीक है, following terms gene, allele, heterozygous, homozygous सब हो गए, हमने तो ज़्यादा ही किया है। वेरिएशन क्या होता है ये नहीं करा हमने। वेरिएशन मतलब जैसे चेंज, कुछ मतलब ऐसा थोड़ी होता है कि पूरा ऑफ स्प्रिंग मतलब पूरा ही डिट्टो वैसा होता है। कोई अगर कोई पेरेंट है और उनका प्रोजनी है जो भी, वो मतलब न्यू बॉर्न बेबी है, वो सेम थोड़ी होगा, डिट्टो सेम होगा भाई कि ये काइंड है तो ये भी काइंड, ऐसा हर बार नहीं होता। ये इन्हीं को वेरिएशन कहता है, कुछ वेरिएशन होते हैं। अब देखो genetics क्या है, ब्रांच ऑफ biology है, है ना। एक मैं एक चीज़ भी बता दूँ आपको, है ना। जेनेटिक्स क्या है, स्टडी ऑफ हेरिडिटी, मतलब क्या है, ट्रा-, ट्रांसमिशन ऑफ बॉडी फीचर्स। ठीक है, याद रखो ट्रांसमिशन ऑफ बॉडी फीचर्स है। ठीक है, इसकी स्टडी है बॉडी फीचर्स के ट्रांसफॉर्मेशन की, ट्रांसफॉर्मेशन निकलता है, transmission of body features from parents to offsprings. ठीक है, तो क्या है genetics एक ब्रांच ऑफ biology है जो डील करता है study of inheritance of characters. Inheritance क्या होता है, देखो यहाँ पे क्या होता है, ट्रांस क्या इनहेरिटेंस भी क्या है, ट्रांसमिशन ऑफ बॉडी फीचर्स। हम्म, अब यार ग्रेगर मेंडल ने पी प्लांट्स क्यों चुना, पी प्लांट क्यों चुना, क्योंकि वो जल्दी उग जाता है, इजी टू ब्रीड है, बहुत ज़्यादा वैरायटी ऑफ ट्रेट्स है, बहुत इतनी वैरायटी है देखो। अब मेंडल लॉ ऑफ डोमिनेंस, ठीक है, अब बोलो एक बार, बोलो बोलो मैं सुन रही हूँ। हम्म, ठीक है, बोला, गुड। अब मैं, अब मैं बोलती हूँ, मेरे पीछे चलो। Law of dominance states that when one pair of contrasting characters are crossed with each other, F1 generation its phenotype shows only one character. The character that is visible is called dominant, where the recessive, whereas the suppressed character is called recessive. Mendel's law of segregation. Mendel's law of segregation states that Mendel's law of segregation states that during the formation of gamete, each gene separate from each other so that so that each gamete carries different carries only one alleles for each gene. देना देख बोला ना, ठीक है। Mendel's law of segregation बोलो। Mendel's law of segregation states that Mendel's law of segregation states that during the formation of gamete, do, बोलो Mendel's law of segregation states that Mendel's law of segregation states that during the formation of gamete, each gene separate from each other, है ना, each gene separate from each other so, so that each gametes can ca-, carries only one allele for each gene. Hmm, बोलो Mendel's law of segregation states that during the fo-, देखिए Mendel's law of segregation states that during the formation of gamete, each gene, each gene separate from each other so that each gene, so that each gamete carries only one allele for each gene. Alleles क्या होते हैं? Contrasting characters. ठीक है, एक और वो बोल लेते हैं। Mendel's law of segregation states that during the formation of gamete, each gene separate from each other so that each gamete carries only one allele for each gene. अब Mendel's law of independent assortment. Law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of another, one another. Law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. जब हम ट्रांसफ़र करते हैं पर्टिकुलर कैरेक्टर का पेरेंट अपने से न्यूबॉर्न में, तो यार बाकी किसी कैरेक्टर को थोड़ी फ़र्क पड़ता है, तो यही है इसमें किसी कैरेक्टर को थोड़ी फ़र्क पड़ेगा। तो क्या है, law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes, the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. ठीक है, तो क्या बोलते हैं, law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. ठीक है, एक बार आप बोलो।
हम्म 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 ठीक है। क्या है? Law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. अब लॉ ऑफ डोमिनेंस बताना एक बार। हम्म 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 ठीक है ठीक है, गुड। जिसने नहीं पढ़ा जल्दी पढ़ो, जल्दी पढ़ो। ठीक है। Mendel's law of segregation states that during the formation of gene each each gene during the formation of gamete each gene separates from each other so that each gamete carries only one character for each gene. ठीक है। Law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. Law of independent assortment states that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. ठीक है। मोनोहाइब्रिड क्रॉस जब हम एक ही चीज़ की बात करें या तो हाई एक ही कैरेक्टर की बात करें हम, डायहाइब्रिड हम दो कैरेक्टर की बात करें, म्यूटेशन म्यूटेशन क्या बोल रहे हैं, म्यूटेशन क्या होता है, सडन चेंज। जब यार जीन में इतना चेंज आ जाए, क्यों? क्योंकि वो जीन जीन ही चलाता है हमारे क्रोमोसोम नंबर, सेल, सब हर चीज़ वही करता है, तो इसलिए प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि जीन्स का वो हो जाता है। होमोलाइगस होमोलोगस क्रोमोसोम्स क्या होते हैं, जो सेम सेम हो, सेम हर चीज़ में सेम, एनालोगस जो बिल्कुल भी अलग हो, अल, सब अलग हो, कुछ सेम नहीं हो। फिनोटाइप जो बाहर से दिखता है, जीनोटाइप जो अंदर दिखता है। At least a pair of contrasting characters, ठीक है, जैसे दी कोई टंग कर सकता है, कोई नहीं कर सकता है, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। होमोजाइगस क्या है, जब सेल के पास टू आइडेंटिकल जीन्स हैं, जैसे देखो टी टी है ना, और हेट्रोजाइगस नॉन आइडेंटिकल जीन्स, हाँ ये जैसे जैसे ये है हेट्रोजाइगस, ठीक है। होमोजाइगस में कितने हैं, टू, और हेट्रोजाइगस में कितने हैं, नॉन आइडेंटिकल है ही नहीं, ठीक है। डोमिनेंट क्या है, जो अपने आप को होमोजाइगस में भी करता है, हेट्रोजाइगस में करता है, ठीक है। जैसे सिर्फ क्या है, जो सिर्फ होमोजाइगस में करता है, कर चुके हैं हम, हम्म, सब कर चुके हैं, ठीक है। हमको क्वेश्चन सीरीज आपको जो जो चाहिए कमेंट में बता देना, क्वेश्चन सीरीज भी हम करेंगे जल्दी, ठीक है। तो thanks for watching and don't forget to like share and subscribe, okay. आपको पूरा 2000 का हर सिलेबस, हर सॉरी हर चैप्टर का फुल सिलेबस कराया जाए, so with free of cost simply, ये बात सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि यार आपको मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट है तो कंटेंट अच्छा नहीं मिलेगा, जो आपको चाहिए कमेंट में बेझिझक बोलो, जो चाहिए लिख दो आप, बस आपका हुक्म सर आँखों पे है, ठीक है। Okay, and like share subscribe share ज़रूर करना अपने फ्रेंड्स के साथ अगर आपको समझ आया तो, नहीं आया तो कमेंट में लिखो क्या समझ नहीं आया, ओके। नहीं आया तो बोलो, मैं दोबारा समझा दूँगी, हैव नो प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। एंड ठीक है, कुछ भी चाहिए क्वेश्चन सीरीज हम सब लाएंगे वैसे तो, पर अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा चाहिए तो आप बता देना, ठीक है। कुछ और तो नहीं समझना, क्वेश्चन सीरीज हम सब लाएंगे, सब लाएंगे, पी वाई क्यूज़ लाएंगे, सब लाएंगे। और ये तीनों लॉ सबसे इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। और पनेट स्क्वायर जो हमने अभी पनेट स्क्वायर में बचा है, थोड़ा बहुत हम करेंगे इससे, पनेट स्क्वायर को भी करेंगे, पर थोड़ा बहुत अभी हमने आइडिया लगा लिया है, वही हम करेंगे, ठीक है। एक बार फिर से बोल दो यार लॉस, लास्ट बार बोलो, चलो मैं साथ साथ बोलो, बोलना है आपको साथ साथ, अगर आपने बोला तो कमेंट करके बताने कि हमने मतलब बता दो यार, अच्छा लगता है आपको पता लगेगा कि आप बोल रहे हो असली में कि नहीं, ठीक है। असली में खुद बोलो, मुंह से बोलो मेरे साथ साथ। Law of dominance, law of dominance states that, law of dominance states that when one pair of, when one pair of contrasting characters, contrasting characters are crossed with each other, are crossed with each other, are crossed with each other, other F1 generation its phenotype shows only one character. The character that is visible is called dominant, where, whereas the suppressed is known as recessive. Mendel's law of segregation states that during the formation of gamete, each gene separates from each other so that each gamete carries only one allele for each gene. Mendel's law of independent assortment. Law of independent assortment states that during the that the alleles of two or more different genes get sorted into gametes independently of one another. In simple words, the law states that all, all transfer of a particular character from parents to offspring remains unaffected by other characters. ठीक है, I don't think so हमने सब कर लिया है वैसे तो। देखो हमारे क्या बचा है, हम्म, थ्री लॉज ऑफ mandel हो गए, ये मोनोहाइब्रिड, ये तीन, ये दोनों चीज़ें बची है ना, ये दोनों, ये और ये, ये सब टर्म सारी हो गई है ना, ये, ये भी हो गया, डिजीज सब हो गया। हम पी वाई क्यू लाएंगे, सब लाएंगे, ठीक है। बस आपको सपोर्ट करना है, सपोर्ट करना है बस आपको, हाँ कुछ नहीं, ठीक है। Okay, thank you, thanks for watching.